आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Moto8NG मुबाइल में मैसेज पर पासवर्ड किस तरह लगा सकते हैं सबसे पहले आपको मीनू में जाना है फिर आपको जो है यहाँ पर नीचे आना है सैटिंग्स आपको दिखाई देंगा इसे ओके कर देना है और फिर यहाँ पर नीचे आना है इस बटन से सिकुरेटी सैटिंग्स इसे ओके करना है फिर यहाँ पर आपको नीचे आना है यह बटन दबाकर और प्राविसी प्रोटेक्शन इसे ओके कर देना है यहाँ पर आपको दूसरे नमबर पर दिखाई देंगा messages इससे ok करना है यहाँ पर आपको phone password enter करना है तो default phone password होता है Moto8NG Mobile में 4321 आप इस phone password को change भी कर सकते हैं जो आपको रखना है वो आप रख सकते हैं तो मैंने password enter किया और ok कर देता हूँ logged अब मैं back आजाता हूँ अब मैं message open करके देखता हूँ क्या दिखाता है तो मीन में जाता हूँ इस बसन से नीचे आया इधर आया अब message open करता हूँ तो यहाँ पर अब जो है ये phone password मांग रहा है जब तक मैं phone password नहीं दालूँगा messages open नहीं होगे तो यह आप तब रख सकते है message पर password अगर आप चाते हैं कि आपके सिवा कोई और आपके message नहीं पड़ पाए तो मैंने password रखा है आप देख सकते हैं जैसे तो इसका default phone password होता है 4 3 2 1 OK कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं अब message open हो गया है अब मैं यहां से messages पर सकता हूँ